सो हेलो दोस्तों, welcome back to our YouTube channel. दोस्तों आज के इस वीडियो में हम css के बारे में बात करेंगे और दोस्तों यहाँ पर हम css को तीन पार्ट में डिवाइड किया गया है, internal CSS, external CSS और Inline CSS। तो दोस्तों इससे पहले हम लोगों ने HTML की बात की थी और हम लोगों ने देखा था कि HTML की हेल्प से हम लोगों ने अपना वेब पेज को क्रिएट किया था और दोस्तों उसमें हम लोगों ने लिंक, इमेजेस, टेक्स्ट के बारे में भी सीखा था। और दोस्तों जब हम लोगों ने HTML पढ़ा था तो वहाँ पर स्टाइल एलिमेंट मेंशन नहीं था, लेकिन हम css में स्टाइल एलिमेंट का यूज़ करेंगे और देखेंगे कि अपने वेब पेज को और कितना स्टाइलिश बना सकते हैं। दोस्तों यहाँ पे स्टाइलिश का मतलब ये है कि हम अपने वेब पेज में colour, background colour, font size, font family ये सब का यूज़ करेंगे और देखेंगे कि अपने वेब पेज को और कितना डेकोरेटिव और अट्रैक्टिव बना सकते हैं। तो दोस्तों चलिए शुरू करते हैं। तो दोस्तों मेरा नाम है मृदुल और आप देख रहे हैं tech mridul. चलिए शुरू करते हैं। तो यहाँ पर css का मतलब देखेंगे, जो कि इसका फुल फॉर्म होता है कैस्केडिंग स्टाइल शीट। तो दोस्तों यहाँ पर स्टाइल का मतलब ये है कि हम अपने वेब पेज में स्टाइलिंग यूज़ करना, मींस स्टाइलिंग यूज़ करने का मतलब जैसे कि font, colour, size, image styling, background colour, means हम कौन सा कलर रखना चाहते हैं या फिर हम लोग बैकग्राउंड कलर कौन सा यूज़ करना चाहते हैं अपने वेब पेज में। तो ये सारी चीज़ें हम लोग स्टाइलिंग में करते हैं, जो कि हम css की हेल्प से आसानी से कर सकते हैं। तो दोस्तों हम लोगों ने देखा था कि HTML में ऐसा स्टाइल एलिमेंट कोई भी नहीं था जो कि हम लोग और ज़्यादा अट्रैक्टिव कर सके। तो दोस्तों यहाँ पे css का यूज़ आया कि css को हम अपने वेब पेज को और ज़्यादा कैसे अच्छा बना सकते हैं, तो वो css की हेल्प से। तो दोस्तों यहाँ पर css को तीन पार्ट में डिवाइड किया गया है, जो कि इंटरनल है, एक्सटर्नल है और Inline CSS है। तो दोस्तों इन तीनों को हम एक एक करके देखेंगे और प्रैक्टिकल करके भी देखेंगे कि कैसे जो है हम लोग इनका प्रैक्टिकल यूज़ देखेंगे और अपने वेब पेज में कैसे इसको और अच्छा अट्रैक्टिव बना सकते हैं, तो उसके बारे में भी बात करेंगे। सो दोस्तों अगर आपको उस लाइन के अंदर या फिर उस टैग के अंदर आपको css अप्लाई करना है, जैसे कि कलर चेंज करना है या फिर डिज़ाइन करना है, तो Inline CSS का इस्तेमाल कर सकते हैं। तो दोस्तों चलिए हम आपको प्रैक्टिकल करके दिखाते हैं कि Inline CSS कैसे यूज़ कर सकते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे मैं आपको Inline CSS का प्रैक्टिकल यूज़ करके दिखा रहा हूँ कि दोस्तों कैसे हम लोग जो है Inline CSS को यूज़ कर सकते हैं अगर मुझे लाइन पे css अप्लाई करना है। तो दोस्तों अगर मुझे इस लाइन पे अगर मुझे css अप्लाई करना है तो दोस्तों मुझे सिंपल सा यहाँ पे स्टाइल लिखना होगा और दोस्तों स्टाइल लिखने के बाद मुझे कलर सपोज़ अगर ब्लू करना है। तो दोस्तों ये मैंने लिख दिया कि सपोज़ ये दोस्तों यहाँ पे स्टाइल कलर ब्लू कर दिया, तो दोस्तों यहाँ पे पहली लाइन जो है ब्लू हो जानी चाहिए। तो दोस्तों इसे रन करके देखते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे रन करने के बाद देखिए कि यहाँ पे जो Superman is a fictional super hero ये दोस्तों ब्लू हो चुका है, मींस मेरी पहली लाइन पे CSS अप्लाई हो चुका है। तो दोस्तों इस तरीके से हम लोग जो है Inline CSS का यूज़ कर सकते हैं और आपको मैंने प्रैक्टिकल भी दिखा दिया कि कैसे यूज़ कर सकते हैं। कि सपोज़ दोस्तों मैं एक और आपको दिखाता हूँ कि सपोज़ यहाँ पे दोस्तों यहाँ पे मैं लिखता हूँ फॉन्ट फैमिली। दोस्तों यहाँ पे फॉन्ट फैमिली मैं लिखता हूँ रोबोटो, और दोस्तों यहाँ पे उसके बाद मैं फॉन्ट साइज़ लिखता हूँ। दोस्तों यहाँ पे मैंने ये लिख दिया और दोस्तों उसके बाद फिर मैं जो है ये लिख दे दिया। तो दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं यहाँ पे फॉन्ट फैमिली जो है दोस्तों ये हमारी स्टाइल प्रॉपर्टीज़ है और दोस्तों ये हमारी रोबोटो क्या है, ये एक वैल्यू है। ये फॉन्ट फैमिली जो है ये हमारी स्टाइल प्रॉपर्टीज़ है, ये इसकी वैल्यू है। तो फॉन्ट साइज जो हो गया हमारी स्टाइल प्रॉपर्टीज़ हो गया और दोस्तों ये इसकी वैल्यू हो गई। तो दोस्तों अब इसे रन करके देखते हैं क्या रिजल्ट आता है। तो दोस्तों आप देख सकते हैं ये जो है Superman is a fictional super hero, ये दोस्तों कितना साइज़ इसकी मैंने बढ़ा दी Inline CSS को अप्लाई करके। तो दोस्तों इस तरीके से जो है आप Inline CSS का यूज़ कर सकते हैं किसी भी लाइन बाय लाइन, अगर लाइन पे हमें CSS अप्लाई करना है तो दोस्तों तो दोस्तों इस तरीके से आप Inline CSS को अप्लाई कर सकते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे Internal CSS के बारे में बात करते हैं। इंटरनल का मतलब होता है उस वेब पेज के अंदर CSS अप्लाई करना। जितने भी टैग हैं उन सभी में आपको सेम स्टाइल अप्लाई करना है, तो उसे हम Internal CSS कहते हैं। दोस्तों सपोज अगर आपके पास पाँच से छः पैराग्राफ हैं वेब पेज में और उसमें हमें स्टाइलिंग अप्लाई करना है, तो दोस्तों अगर आप line by line CSS apply करेंगे तो दोस्तों आपको लाइन बाय लाइन कोड लिखना पड़ेगा, फिर उसको कॉपी पेस्ट करके नेक्स्ट लाइन में आपको लिखना पड़ेगा कोड। तो दोस्तों इससे आपका जो टाइम है वो बहुत ज़्यादा वेस्ट हो जाएगा। और दोस्तों दूसरा जो तरीका है वो ये है कि आप एक हेड टैग के अंदर अपने स्टाइल को डिक्लेयर कर दीजिए और दोस्तों जितने भी पैराग्राफ हैं उन सभी में ये वाला स्टाइल अप्लाई हो जाए। तो ऐसे कंडीशन को दोस्तों हम लोग इंटरनल स्टाइलिंग कहते हैं कि पहले आप जो है हेड टैग के अंदर स्टाइल को आप डिक्लेयर कर दीजिए, फिर उस स्टाइल को जो है यूज़ कर सकते हैं जितने भी आपके पैराग्राफ हैं। तो इस तरीके से दोस्तों यहाँ पे मैं आपको प्रैक्टिकल करके दिखाता हूँ कि दोस्तों Internal CSS को हम कैसे अप्लाई कर सकते हैं। दोस्तों यहाँ पे हम लोग देखेंगे कि कैसे हम लोग Internal CSS को अप्लाई कर सकते हैं। तो दोस्तों Internal CSS को अप्लाई करने के लिए मैंने आपको बताया कि हेड टैग के अंदर सबसे पहले हमें स्टाइल लिखना पड़ेगा, स्टाइल को डिक्लेयर करना पड़ेगा। तो दोस्तों इसका जो है मैं क्लोजिंग टैग भी लिख देता हूँ। तो दोस्तों ये मैंने लिख दिया। अब दोस्तों इसी के अंदर मुझे जो है लिखना है जो भी मुझे CSS अप्लाई करनी है। तो दोस्तों सपोज़ अगर मुझे CSS अप्लाई करना है तो दोस्तों यहाँ पे पी टैग है और दोस्तों यहाँ पे मैं लिख देता हूँ कलर, और सपोज़ अगर मुझे ये कलर को रेड करना है तो दोस्तों ये मैंने लिख दिया। और दोस्तों ये जो पी है ये दोस्तों इसको हम लोग HTML selector बोलते हैं कि HTML selector ये HTML में अप्लाई होता है कि सपोज़ जैसे मैंने पी लिखा है तो, तो यहाँ पे जितने भी पी हैं यहाँ पे सब पे अप्लाई हो चुका है। और दोस्तों सपोज़ मुझे एच वन पे भी अप्लाई करना है तो दोस्तों अगर सपोज़ मुझे एच वन पे अप्लाई करना है तो दोस्तों यहाँ पे मैं कलर सपोज़ ग्रीन कर देता हूँ। तो दोस्तों यहाँ पे हम लोग रन करके देखते हैं कि रिजल्ट क्या आता है कि दोस्तों एच वन पे भी हम लोगों ने CSS अप्लाई कर दी और पी टैग पे भी CSS अप्लाई कर दिया। तो दोस्तों रिजल्ट देखते हैं क्या आता है। तो दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं जो tech mridul है वो ग्रीन हो चुका है और सब कुछ रेड हो चुका है। तो दोस्तों यहाँ पे जो है, यहाँ पे दोस्तों यहाँ पे आपने देखा कि कैसे हम लोग जो है एक बार डिक्लेयर करने के बाद दोस्तों वेब पेज में जितने भी हैं सब में हम लोग चेंजेस कर सकते हैं। तो दोस्तों ये इनलाइन से बहुत ही बेटर है कि अगर सपोज़ मुझे अप्लाई करना है तो दोस्तों यहाँ पे मैं आपको और दिखाता हूँ कि सपोज़ यहाँ पे दोस्तों मैंने कलर रेड कर दिया है और दोस्तों यहाँ पे फॉन्ट साइज़ सपोज़ दोस्तों यहाँ पे 50 पिक्सल लिख देता हूँ और दोस्तों यहाँ पे 50 पिक्सल लिख दिया। अब दोस्तों यहाँ पे रिजल्ट देखते हैं क्या आता है। तो दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं ये भी जो है इसकी जो साइज़ है वो बड़ी हो चुकी है। तो दोस्तों इस तरीके से, और दोस्तों यहाँ पे ये जो फॉन्ट साइज़ है ये प्रॉपर्टी है और ये प्रॉपर्टी की वैल्यू है। तो दोस्तों इस तरीके से आप इनलाइन सॉरी Internal CSS का यूज़ कर सकते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे जो नेक्स्ट आता है वो है External CSS. और दोस्तों ये जो External CSS थोड़ा सा डिफ़िकल्ट है और बहुत ही इंपॉर्टेंट है। एक वेबसाइट में कई सारे वेब पेजेस होते हैं, तो यहाँ आप सिंगल पेज के लिए तो आप External CSS का यूज़ कर लोगे या फिर Inline CSS का यूज़ कर लोगे। सपोज़ अगर 10 वेब पेजेस हैं और दस, दस वेब पेजेस में आपको इंटरनल यूज़ करोगे तो आपको बहुत ज़्यादा कोड वहाँ पे लिखना होगा। और जैसे कि दोस्तों अगर 10 वेब पेजेस हैं तो आपको 10 बार जो है कोड को कॉपी पेस्ट करना पड़ेगा और लिखना पड़ेगा, उससे जो कि आपका बहुत टाइम वेस्ट होगा। यहाँ पर आपको अलग से एक CSS फाइल बनानी होगी। External CSS में आपको एक अलग सी फाइल बनानी होगी जिसका एक्सटेंशन होगा डॉट सी एस एस। तो दोस्तों जैसे आप एच टी एम एल फाइल बनाते हैं और उसका जो एक्सटेंशन होता है एच टी एम एल होता है, वैसे ही यहाँ पे एक्सटेंशन जो है CSS का डॉट सी एस एस है। तो दोस्तों जो भी आपने स्टाइल लिखी होगी External CSS में, अगर आपको वो उसको अप्लाई करना चाहते हैं तो यहाँ पर आपको लिंक डालना होगा हेड टैग के अंदर कि सपोज अगर आपने External CSS बना दी फाइल और एक HTML जो आपने बनाया हुआ है तो इन दोनों को लिंक करना है तो आपको HTML के टैग, हेड टैग के अंदर आपको लिंक अप्लाई करना होगा। तो दोस्तों जितने भी आपके वेब पेजेस होंगे, ब्राउ-, वेब पेज होंगे ब्राउज़र में, उन सभी में स्टाइलिंग अप्लाई हो जाएगी। तो दोस्तों चलिए मैं आपको प्रैक्टिकल करके दिखाता हूँ कि कैसे जो है हम External CSS का यूज़ कर सकते हैं।
तो दोस्तों यहाँ पे मैं आपको External CSS कैसे अप्लाई कर सकते हैं अपने वेब पेज में, तो उसके बारे में बताते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले मैंने जो है स्टाइल डॉट css की मैंने एक जो है डॉट css extension से मैंने एक css जो है फाइल क्रिएट कर ली। और दोस्तों अब कैसे इसको लिंक करना है अपने HTML page से वो भी मैं आपको बताऊँगा। तो दोस्तों सबसे पहले मैं जो है यहाँ पे पी सेलेक्टर यूज़ कर लिया। पैराग्राफ में मुझे सपोज़ अगर पहले css अप्लाई करना है तो दोस्तों यहाँ पे कलर सपोज़ मैंने ग्रीन लिख दिया। अब दोस्तों मुझे अपनी जो है वेब पेज में जो पैराग्राफ है उसमें जो है कलर ग्रीन करना है। अब दोस्तों मुझे अपना जो है HTML page में जाना है। अब दोस्तों मुझे एक्सटर्नल जो मैंने css अभी जस्ट अप्लाई किया है css, मुझे उसको HTML page से लिंक करना है। अब दोस्तों लिंक करने के लिए जो है सबसे पहले मुझे जो है लिंक टैग यूज़ करना है। दोस्तों मैंने आपको बताया था कि हेड टैग के अंदर ही आपको लिखना है। REL दोस्तों यहाँ पे स्टाइल शीट, दोस्तों यहाँ पे मैंने स्टाइल शीट लिख दिया। और दोस्तों यहाँ पे आपको href use करना है और दोस्तों यहाँ पे स्टाइल डॉट css। अब दोस्तों यहाँ पे मुझे ये लिंक करने के लिए यहाँ ये लिंक जो है दोस्तों मेरी External CSS से लिंक हो चुका है, ये जब मैंने ये लिंक यूज़ किया है। अब दोस्तों यहाँ पे इसे रन करके देखते हैं क्या रिजल्ट आता है। अब दोस्तों यहाँ पे जब मैंने रन किया तो देख सकते हैं दोस्तों यहाँ पे मेरा पैराग्राफ में जो है दोस्तों सारी जो है मेरे जो वर्ड है वो ग्रीन हो चुके हैं। तो दोस्तों इस तरीके से जो है आप एक्सटर्नल जो है css आप अप्लाई करते हैं। और सबसे पहले दोस्तों आप एक्सटर्नल फाइल क्रिएट करते हैं, फिर उसे जो है अपने HTML page से लिंक करते हैं और जो भी दोस्तों आपको css अप्लाई करना है वो आप यहाँ लिखते हैं कि सपोज दोस्तों यहाँ पे मुझे H1 पे css अप्लाई करना है, मीन्स दोस्तों यहाँ पे कलर उसको रेड कर देना है और दोस्तों कलर रेड कर देना है और यहाँ पे जो फॉन्ट साइज़ है दोस्तों उसको जो है 100 पिक्सल कर देना है। ठीक है दोस्तों, अब इसे हम रन करके देखते हैं रिजल्ट क्या आता है। अब दोस्तों जैसे ही मैंने इसको रन किया तो दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं जो tech mridul है वो काफ़ी रेड हो चुका है और इसकी जो साइज़ है वो बढ़ गई, क्योंकि दोस्तों यहाँ पे मैंने External CSS में जो है मैंने 100 पिक्सल कर दिया था और दोस्तों यहाँ पे मैंने लिंक करने के लिए मैंने एक्सटर्नल फाइल से लिंक कर दिया था जो कि href use होगा और यहाँ पे REL relative reference. तो दोस्तों इस तरीके से जो है आप External CSS का यूज़ कर सकते हैं। और दोस्तों सबसे बेस्ट है क्योंकि दोस्तों यहाँ पे आपको हर लाइन पे आपको कोड नहीं लिखना पड़ रहा है, आपको एक फाइल बना देना है, वहाँ पे कोड लिखना है और आपको लिंक कर देना है अपनी HTML file से। तो आप एक्सटर्नल बहुत ही आसान है। और यहाँ पे आपको अदरवाइज अगर आपको यहाँ पे इनलाइन यूज़ करना होता तो यहाँ पे पी टैग के अंदर आपको बार बार कोड लिखना पड़ता। और दोस्तों अगर आप यहाँ पे इंटरनल यूज़ करते हैं तो दोस्तों यहाँ पे आप इंटरनल यूज़ कर सकते हैं। यहाँ पे आप कोड लिखेंगे तो दोस्तों यहाँ पे आप आपके में सारे अप्लाई हो सकते हैं। लेकिन दोस्तों दिक्कत ये है इंटरनल में कि अगर 10 से ज़्यादा वेब पेजेस हैं तो आपको 10 वेब पेज में आपको वो कोड बार-बार लिखना पड़ेगा, क्योंकि एक वेब पेज नहीं होता है वेबसाइट के अंदर, बहुत सारे वेब पेजेस होते हैं। तो वहाँ पे Internal CSS को अप्लाई करना और काफ़ी वहाँ पे कोड लेंदी हो जाता है और वहाँ पे टाइम भी वेस्ट होता है। और यहाँ पे आपको क्या करना है, बस External CSS में आपको जा करके फाइल में जो भी आपको CSS अप्लाई करना है वो आपको लिख देना है। और दोस्तों यहाँ पे आने के बाद बस आपको एक लिंक अप्लाई कर देना है, जो कि ये है लिंक मैंने अप्लाई कर दी, जो कि style dot C S S है, मेरी फाइल का नाम डॉट सी एस एस जो एक्सटेंशन वर्जन है। तो दोस्तों इस तरीके से जो है आप External CSS का यूज़ कर सकते हैं।
तो दोस्तों वीडियो कैसी लगी आप कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अगर दोस्तों आपको वीडियो अच्छी लगी है तो आप Like Share Subscribe कर दीजिए। तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।